नमस्कार सरल टॉक में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूँ गिर्राश शर्मा अभी कुछ दिन पहले मद्द्रदेश के बेरोजगार युवा उन्हें मद्द्रदेश की राजधानी भोपाल में आंदोलन किया रोजगार के लिए सभी युवा पूरे प्रदेश से खटे हुए अपनी मांगे रखी आंदोलन में कई सिक्षकों को ग्रफतार किया गया शाम को छोड़ा गया और उसके बाद कई युवा अलग-अलग आंदोलन कर रहे थे उसके बाद सोशल मीडिया पर बेरोजगार युवा लगातार अपनी मांग रख रहे हैं अपनी आवास को बुलंद करने का प्रयास कर रहे हैं कि सरकार उनकी आवाज सुने उनको रोजगार दे सरकार के कई प्रवक्ताओं के द्वारा बार-बार कहा जा रहा है कि रोजगार दिया जाएगा भरतिया निकाली जाएगी और आंदोलन में जिन सिक्षपों पर F.I.R. दर्ज हुईती उसे वापस लिया जाएगा लेकिन अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है आंदोलन का प्रवाव कितना रहा कितना नहीं रहा और आंदोलन के बाद छात्रों में किस तरह का माहौल है आगे कि क्या रणनीती है आज इन सब विश्यों पर चचाचा करने के लिए हमारे साथ हैं तपो भूमी कोचिंग के संचा अवदेश जी इस आंदोलन में अपनी अग्रणी भूमिका निवाते रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से कई हजार योगा उनसे जुड़े हुए हैं उनकी आवास को बुलंद कर रहे हैं अवदेश जी से हम जानेंगे कि आंदोलन कितना प्रवावी रहा आगे की रणनीत किसी क्या है और सरकार के दॉना जो बार बार कहा जा रहा है कि भरतिया निकाली जाएंगी उसमें कितनी सच्चाइए कितनी नहीं है या फिर सिर्फ संतुष्ट करने के लिए कहा जा रहा है अवदेश जी सबसे पहले अगर हम बात करें कि भुपाल में जो अभी कुछ दि पहले आंदोलन हुआ, आंदोलन की अगर हम बात करें, कितना प्रभावी आप इसे मानते हैं, क्या इस आंदोलन होने के बाद, इसमें जो प्रभाव अगर देखा है आंदोलन का, क्या रजल्ट निकल करके सामने आया? सबसे पहले तो मैं आपको बहुत बहुत आभारी हूँ, उन सभी आंदोलन कारी चात्रों की ओर से, क्योंकि आप वो पहले मीडिया पर्सन हैं, जिन्होंने हमारी आवाज को सही तरीके से उठाया है, और सभी दर्सकों से भी मैं ये अपील करना चाहूँगा, कि आप सरल्ट को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हमारी बात को पूर निस्पच्छ तरीके से, अगर कोई मीडिया चैनल उठा रहा है, तो वो सरल्टाओ, तो सर अब आते हैं प्रशन पे, कि ये आंदोलन कितना प्रभावशानी रहा, सबसे पहले मैं बताऊं सर कि लगबक 10,000 ब और काफी बच्चों ने रोशन पुरा में आंदोलन भी किया, तकरीवन 5 या 10 मिनिट के अंदर-अंदर हमारे महतपूर, महतपूर जो सिचक थे, छात्र थे, छात्रनेता थे, उनको पुलिस बेंड में ले जाया गया और उनको बंदी बना लिया गया, लेकिन फिर भी ये आंदोलन इतना प्रभाव साली हुआ है कि आज बच्चों को पता है कि सरकार का ये काम है हमको नौकरी देना, सरकार ये रोना नहीं रो सकती कि हमारे पास वित नहीं है, सरकार ये नहीं कह सकती कि सरकारी नौकरियां कम है, आप प्राइवेट सेक्टर में जाएए, आज वाव शाली कि आज बच्चे डर नहीं रहें, लाखियां खाने से, आज बच्चे डर नहीं रहें, उन पर कोई भी F.I.R कट रही है, उससे भी नहीं डर रहें, ना लड़के ना लड़कियां, हर तरह से, हर जिले से बच्चे उस आंदोलन में आये, और उन्होंने दिखाय कि हमारे अंदर की आत्मा भी भरी नहीं है, हम अभी जिन्दा है, अब्देश ली, आंदोलन को लेकर के करी तरह की बाते आ रहें थी, इस तरीके के आरूप भी लग रहें थे, कि पैसे भी दिये गए हैं, आंदोलन के लिए, इसमें किक्नी सच्चा ही आपान थे, सबसे प तो वहाँ पर भी पिर्शाशन के कुछ अधिकारियों ने भी जन्ता को तोड़ने के लिए ऐसे आरूप लगाया और खुलन खुलना रेट बोली कि आपके पला पला से चको एक करोड रुपए मिले, तो मैं बस एक बात बताना चाहूंगा, कि जाकी रही भावना जैसी प् पर बिठा के रखा कोरणा पीरेड में बैंगलॉर में और उनको खरीद के तब इनने सरकार बनाई है, आलोबग दरते हैं, जैसे अगर इनने रेट ओपन की हैं, कुछ भी अपने मन से, मैं तो सची रेट बताता हूं, कि इनके जो मंत्री गड़ हैं, जिनने मंत्री पद ल इनको तो ये लगता है, हर चीज बिकाओ है इस दुनिया में, इसलिए इन्होंने आप सिच्चकों की एक रेट लगा दिये, लेकिन मैं बता देना चाहूंगा इन सभी लोगों को, सिवराज सींग चोहान आपको, आपके मंत्रीों को, आपके सरकार के दलानों को, कि आप कि सिच्चक के जमीर का छटाग भर भी खरी सके, सर जब चारक की बात की जाए ना, तो घनानंद का इतना बड़ा समराज था, बिल्कुल, चारक ने उस समराज को धरातल पे लाने में, बिल्कुल भी समय नहीं लगा, किसी को भी चंद्रगुत मौर बना कर उन्होंने उनके ख की बेरोजगारों को लेकर के पूरा आंदोलन खड़ा हो रहा है, यह एक चीज़ सामने आ रही है कि पटवारी वाले जो अभ्यरती है, वो अलग आंदोलन कर रहे हैं, समधा सिक्षक वाले अलग कर रहे हैं, जिनकी भरतिया नियारी वो अलग कर रहे हैं, क्या रगता है अ कि आई है तो गया स्था कि एक याए लेदिक टेश्ट कर आ रहे हैं अब रोगर की आठ चाल क्य वेस्टारिंग शाल से नहीं longer पड़ारी की तीन साहल से नहीं आई है और वो अपने तरीके से सब落ग तो लॉक्डाण हो गया उनको एक रुपए नहीं दिया गया उनको बिलकुल ऐसे चिटक दिया गया कि तुम तो थे préf команд कुछ तुम घुल पढडा रहा थे लेकिन हैं तो पैसा नहीं तो अगर ये सरकार ऐसा करेगी तो उनकी मांगे अलग हैं हम पुलिस भरती वालों की मांगे अलग हैं MPPSC वालों की मांगे अलग हैं इसलिए सभी लोग गुर्पों में बटे हैं सभी का संदर्स अलग-अलग समय से सुरू हुआ है साथ ही साथ क्या है कि हम को मांगों को इस इस तरीके से मनवा सकते हैं सभी का age group भी अलग अलग है तो इस बज़े से ये सभी लोग थोड़ा बटे-बटे हैं लेकिन आज ये समय की मांग है कि हम सभी लोग जिस भी मंच पर बैठे सब की बात करें लेकिन अपनी बात को सबसे आमे रखें क्योंकि अगर लग तरीके से चल रहा है ये आंदोलन मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक है साथी साथ एक और चीज़ है कि हम सभी लोग पढ़े लिखे लोग है और लोकतंत्र में विश्वास रखते हैं कि लोकतंत्र है और साथी साथ क्या ये जो भारती यंता पार्टी है ना इनके जो बढ़ा होकर अगर अपनी बात कह रहा है तो इसकी बात को सरकार सुने भीड तंत्र नहीं बनाना है उनको कि हर चीज़ के लिए भीड इखटा करने पड़ी अब चूकि ये पुलिस वर्ती है पुलिस वर्ती के लड़कों में जोस होता है तो वह आंदोलन में जोस देखा बात की जाए सांदोलन के बात की कई प्रवक्ताओं ने कहा सरकार की तरफ से कि हम तुरंत नौटिफिकेशन निकाल देंगे सिक्षकों पर जो फाई-यार हुई उसको वापिस ले लिया जाएगा क्या सिक्षकों की फाई-यार वापिस हुई नौटिफिकेशन के जो दावे किये गए वो अभी तक आपाई है या नहीं आपाई है और नहीं आपाई है तो क्या इसके पीछे की मंशा आपको नजर आ रही है कि ये सिर्फ बातों से संतुष्ट करने का प्रयास है क्या है सर क्या है कि एक तो केबल सिच्चकों पर एफाई-यार नहीं हुई है छात्रों पर भी हुई है छात्राओं पर भी हुई है और मैं आपको एक वर्डिक बताऊं मद्रा साइकोड का कि अगर कहीं पर भी प्रोटेस्ट होता है तो वहाँ पर पुलिस 188 धारा नहीं लगा सकत है लेकिन हमारी पुलिस की क्या इस्तिती है जो बड़े-बड़े अधिकारी है वो तो सरकार के दलाल बन चुके है आज हम देख रहे हैं सिवराज सिंग चोहां सिंधिया जी और नरेंतोमर ये हर जहां-जहां उप्चुनाव है वहां-वहां सिलान्यास करने जा रहा है वह हमारे खिलाब जो 188 लगाई उसकी कुछ प्रवक्ताओं ने बोला कि हम बापिस ले लेंगे कोई बापिस नहीं ली गए और ये बापिस लेना भी निचाते क्योंकि मुद्दा केवन पुलिस वर्ती तक सीमित नहीं रहने वाला साजी मुद्दा ये है कि हर साल 15,000 पुलिस पढ़ जाएंगे कुछ पूचियन सब इन बचों के खिलाप उन छातनेता उन क्लाप उन सिर्चकों के खिलाप की मतलब एक एक एग्जांपल सेट करते कि कभी कोई अपनी बात मांगे ही रही बात ये कि ये जो प्रवक्ता कह रहे हैं कि भरती निकाल देंगे तो इनकी जो पाइटी है भागती जन्ता पाइटी मैं कल का उधारण देता हूँ आगा मेहगाओं का प्रदेश उपाद्यच युवा मुर्चा मंच पर चड़ना चाहते थे चड़ने नहीं दिया गया पुलिस वालोंने लाते मानी डंडे बारे ठाने में धर के पता नहीं क्या क्या किया अब इनके उनसे भी कम स्थर के प्रवखता लोग कह रहा है कि हम भड़ती लिहा लेएज तो जब आपके इस स्थर के कार करता की यह स्थिती है तो जो नए नए उनकी क्या स्थिती होगी इनकी बात को मिते हमालोगको। दूसरी बात क्या है कि सिवरासिन चोहान जी उनका दूसरा नाम क्या है पूरा प्रदेश जानता है घोषड़ावीर घोषड़ावीर सर कुछ ना कुछ तो होगा घोषड़ा ही खाली करते होंगे काम नहीं करते होंगे इसलिए तो घोषड़ावीर बोला जाता है नोगो तो जो लोग बीड़ खटा करके आपके सर पे चड़ जाएंगे जो आपका काफला रोक रोक के आपको ग्यापन देंगे केबल उनी के बारे में बोलेंगे क्या आप जो मेला परवेच्चक के लिए जो ग्रहडियां लगी हुई है क्या उनके बारे में आप नहीं बोलेंगे तो आप बोलिए समय सीमा के साथ बोलिए और काम करके दिखाईए ना उसके बाद बोलिए तो आप ऐसे गोशड़ा भी रहे जिन पर प्रतेश को बिल्कुल भी बरुसा नहीं है अभी जो कॉरोना योद्धा थे उनके लिए इनने 10-10,000 की गोश्टा की थी कि ये लोग जो इतना काम करना है दिन दा इनकी जो तन्खा 4-5-5,000 है गाउं में अगर देखा जाए आसाकार करता वगएरा वगएरा इनको 10-10,000 उर्पै देंगी क्या दिये नहीं दिये अभी ये काफी बोल-बोल के जंतर से भुलवाते हैं ना कि भला ना चीट की नहीं की तो कॉंग्रेस से तुलना करने लगते हैं भाई साब हमको कॉंग्रेस से तुलना मत करिए हमें नौटिफेकेशन निकालिए और हर भरती की बात कीजिए और इस पश्ट बात कीजिए नेता नगरी वाली अधूरी बाते मत करें जैसा कि अपने नोटिफिकेशन की बात की आप सिक्षक भी है हर चीज को समझते हैं इस तरीके से नोटिफिकेशन फिक्स होता है कि इतने समय वेकेंसी आएगी रिजल्ट आएगा क्या लगता है मद्य प्रदेश में अगर हम राजिस्तर की बात करें क्यों यह फिक्स नहीं हो पा रहा है और ऐसा विवस्ता फिक्स हो जाए इसके लिए भी क्या करना चाहिए य यह हर चीज को चुनावी गड़ित से जोडने की कोसिस करते हैं आप देख रहे होगे मद्य प्रदेश में जब भी भरती आती है जब चुनाव होता है तब भरती आती है अभी मामा जी ने खुद बोला अब तो इनको मैं मामा भी बोलना बंद कर दिया हूँ सिवराज सिंचौन ने खुद बोला कि हम भरती आपके लिए निकालेंगे लेकिन मेरे नौजवानों आपको भी ये संकल्प लेना होगा ये बचल लेना होगा कि आप हमको बारी मतों से बिजय बनाएंगे मतलब क्या आप बोड़ खरीदना चाहते हो क्या राजनीती एक व बड़ियां भी रखें उनमें इस प्रकार की धांदलेवाजी रखें ताकि हम अपने लोगों को उसमें डाल सकें जैसे किसी बाहुबली गाउं का एक बाहुबली बेखती है जो 500 बोटों की हिम्मत रखता है या जो आपको पोलिंग डंप करके दे सकता है तो उसके अपने चुनावी गड़ित के लिए यह से उपर नीचे सेट करते हैं इस उदर जैसे हमारा केलेंडर बिगड़ता है आज मैं आपको बता दूं कि व्यापम ने एक केलेंडर बनाया कि कम्मेंड एक्जाम होने चाहिए 11 प्रकार के कम्मेंड एक्जाम हर साल होने चाहिए त चैसाल पहले वो बनाता तो चैसाल में चाहिए थे केवल बारा हुए सप्ट इतने सारे विवार्ग आते हैं व्यापम के पास कि हमारी परिच्छा करां लेकिन इन नेताओं का जो उपर से कंट्रॉल है एक्जाम कंट्रॉलर ये सेट करेंगे सारे सारे अधिकारी उसमें य कि यारी करवाते हैं किया जो पुलिस वर्ती की बात हो रही है कितनी अभी प्रदेस में जगें हैं पुलिस वर्ति आया एक्जाम को लेकर और सरकार क्यों उनको नहीं कादर इसके बारे मैं बता है कितनी अभी मैंने एक वीडियो रिलीस किया अभी वर्तमान पुलिस बन जो है वो प्रति लाग जन संख्या पर 112 है इंदुस्तान टाइंस की रिपोर्ट है और जो यूनाइटेड नेशन है वो यह कहता है ऐसा देश जहां पर क्राइम रेट जीरो यूनाइटेड नेशन अमेरिका या फिर बड़े-बड़े मुझिलेंड सुट्डिया लेंड के लिए नहीं बोल रहा है उनके लिए बोल रहा है जहांपर क्राइम रेट जीरो है नॉर्मल लॉआ एंड आर्डर सिच्वेशन समालने के लिए एक लाख जन संख्या पर 222 कुलिस कर नहीं होनेट जाएग जहा पर क्राइम ज्यादा है वहाँ और भी ज्यादा वियाईपी की सुरच्छा में उनको एक्स्टा मांगके चलिए उनकी भी गिंती नहीं है तो अगर 222 के आंकड़े के एसाब से हम मान है तो मत्र प्रदेश की जनसंक्या बर्तमान 850 लाग है लगवार दसकी ब्रतिदर से देखा जाए तो तो 1,88,000 कुछ पद यहां से बनते हैं अगर क्राइम रेट जीगो है अगर दर्वाइस तकरीबन 2,5-3,000,000 पुलिस कर्मी तो होना ही चाहिए आप भी देख रहा हैंगे छोटी-छोटी चौंकिया जहां पर 50-50-60-60,000 की जनसंक्या के बद 4-5 पुलिस वाले हैं कैसे मैनेज करेंगे उनको दवाव में काम करना पड़ता है उनको डवल टूटिया करनी पड़ती है तो अभी 90,000 के संखिंग पद खाली है अगर क्राइम रेट जीगो है तो और VIP की सुरच्चा को अटा दिया जाए तो आपको भी पता है VIP की सुरच्चा के लिए 20,000 का बल तेनात रहत पड़ेगी तो ये बिल्कुल लाइन में आ जाएगा कुछ लोग पुराने रेटायर होंगे और कुछ जंसंख्या भी बढ़ेगी और पांचे साल में ये चीज़ कबरिंग हो जाए अब क्या है सरकार क्या है ये रोना रोती है कि हमारे पास पैसा नहीं है आप बताईए हर या रोपे मीकल का भी सामने खरीतके तो 16 9.000 अएड़ाल सरकार को जाता हम एक लीटर अगर तेल लवाते अपने उसमें तो 300.000 को जाता है हम हर जगह से टेख्स भरने है इंकम टेख्स पिर अलग से बहा हैов। आरे इससी संपत्थी यह पर्यावायड़र्ण होजोद है। इन सब का पैसा सरकार भर रहे हैं और जो बजयोट आता है, उसको ऐसे बिभागों में डालते हैं जहांते यह वर में भर बाहे हैं। उनने का नदी बचाओ विभाग, कुछ भी विवाग बना देंगे, और उसमें पैसा डाल लेंगे, और अपने NGO बगेरा की माध्यम से उसको निकाल लेंगे, अगर वो यही पैसा रोजगार के छेत्र में डालेंगे, तो नहीं निकाल पाएंगे, क्योंकि हमको तो तंखा फि अगर हमको सरकारी नौकरी चाहिए सर, क्या होती है, एक जनसेवाई तो होती है, अगर हमको जनसेवा करना चाहते है, तो हमको मौका दीजिए, आप नेता हो, आपको जनसेवा का मौका हमने दिया, अब हम भी जनसेवा करना चाहते है, मौका दीजिए, यह लोग क्या है, य जनसिवा का मोका देले कि सरकार बात करने लगी आत्मी निर्वर भारती की आत्मी निर्वर बनिये इस पर आपका क्या विचार है कि नौकरी अगर युवा मांग कर रहा है तो क्या ये आत्मी निर्वर होना नहीं है और सरकार जो कह रही है वो कैसा आत्मी निर्वर भारत चा पुला च्छाप सरकार है उनका जो मन होता है बख देते हैं कोई इंपलीमिटेशन नहीं होता चाहे वो लोटबंदी के जो आने से देखते हैं सर हमने तो खोद यह सरकार लेके आए लोटबंदी में हमने देखा कि मात्र 45-45 दिन के अंदर और हर नेता को चोटे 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 भईये नेतों को पता था कि कुछ बड़ा होने वाला है वो सब अपने पैसे को जमीने लेने लगे थे तो यह सारी चीजे पहले से अंदर इनों सर्कुलेट करी फिर वो काम करा तो यह लोग तो कुछ भी बोल देते हैं यह केबल अपने लोगों को बचाते हैं हम लोगों तो क्वेबल जुमला देते हैं कि आप आत्म निर्वर बन गया जैसा यह लोग मानते हो उससाब से मैं सरकारी नौकरी कर रहा था मुझे 15-20 नौकरियां मिल गई थी उस समय ठीक है जहां पर भी हर जगे से लेक्ट था लेकिन मैंने वो छोड़के यहां पर अपना स्वें का एक बिजनिस इस्ताफित करने की कोशिस की आत्म निर्वर था अब आपने तीन साल से विकेंसी न मैं का मेरा तो सब ताम जहां उठा के चल दूँगा मैं तो मेरे पास जोला भी नहीं रहेगा तो आत्म निर्वरता की जो यह लोग बात कर रहे हैं वो बिलकुल सर औरी बात है और अगर व्यक्ति अगर जन सेवा के लिए अपना जीवन सर्वास नुचावर करना चाहता है 12,000 की नौकरी के लिए आदमी वापे लाठियां खा रहा है इतना दोड़ धूप कर रहा है इतना मैनत कर रहा है तो उसको आप मौका क्यों नहीं देते हैं क्या वो आत्म निर्वरता नहीं है वो भी सर एक आत्म निर्वरता ही है अगर व्यक्ति हर व्यक्ति आत्म निर्व एनोगों के साथ आप ऐसा करेंगे कि नहीं आपको नौकरी नहीं करना हम नोकरी यूटतोर दर्टन मिल्ट को ऑड़नом को नाचनाbacks आए आंगन इड़ा यानिग केनि को नौकरी देना आता अभी तो बोला जा रहा है चुनाव आने वाले हों चुनाव आने वाले हैं क्या युगाओं की रंडिती है आगे किस तरीके से वरोध किया जाएगा अगर नहीं आपकी मांगे मानी जाती है जैसा कि चार मांगे थी कि आयू सीमा 37 साल की जाए 15,000 आरक्षक की बरती हो और पी 40 तक देते रहो, 50 तक देते रहो, बस आप अपने मन में एक दिलासा रखो कि हमको सरकारी नौकरी मिले। हम देगे भले सकनी तुम्हारी उमर बढ़ाते हैं ये काम कर सकते हैं, दूसरा ये पीवी से करा सकते हैं लेकिन उसमें जो घोटाले का जो बिजनिस है उसका एक नोटिफिकेशन नहीं चाहिए, हमको 15 अजाग पदों का नोटिफिकेशन चाहिए, साथ ही साथ हमको एक ऐसा केलेंडर चाहिए, कि 10 साल निकले पुलिस वर्ती की नहीं है, वो महला परवेक्षक की जो लोग तैयारी कर रहे हैं, 5 साल से, वो सरा आज भी पढ़ रहे हैं, तो जूता मारो, भिगो के मारो, तब हम कुछ सोचेंगे आपके बारे में, अदर्वाइस हम नहीं सोचेंगे, आप जब तक सोते रहोगे, हम आपको कुछ नहीं देंगे, नरेन तोमर जी और वीडी सर्मा, बड़े-बड़े नेता हैं, सिवपुरी में गए, तो सिचक भरती करके एक और बर्ज दो, इनके अभ्यर्ती और पुलिस अभ्यर्ती, 15-16 लड़के थे, वो वहां पे पहुंचे, उनने अपना ग्यापन दिया, तो उनने का बेटा, मैं तो बैसे भी आपका रहनुमा हूँ, और मैं तो आपके लिए ही लगा रहता हूँ, दिम्राथ आपकी ये स्टेड का मामला है, वो ही इसमें कुछ करेंगे, और तब दुगली-तिगली संख्या में आना, तो कौरोना पीरेट में ये लोग यही चाहते हैं, यही चाहते हैं कि हम यतने बड़े सेंसा हैं कि जब तक जनता हमारे पास नहीं आएगी बीड में, तब तक हम बात नही मालेंगे, एक्चली मैं इनका ये जो तरीका है, ये लोकतंत्रिक सरकार के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है, ये क्या है कि, अब क्या सब्सब्द नहीं है इनके लिए मतलब भी बोलने के, अगर बात की जाएं मांगें नहीं मूती है, नोटिफिकेशन नहीं आता, जैसा कि युवा इसको लेकर कि और क्या इसके गंभीर परणाम उप्चुनाव में देखने में मिलेंगे, जी हाँ सर, अब चेकर क्या उप्चुनाओ की इस्तिति ये है, कि एक तरफ नांगनात, दूसरी तरफ सांपना, कि कॉंग्रेस जब आई, तो कॉंग्रेस की वज़ेसे ये भरती जो डिले हुई है, ये कॉंग्रेस की रड़नीती की वज़ेसे डिले हुई है, नहीं तो काओ युवा जागी नहीं पाता, ये जो पीवी से फ्रेस भरती होती थी, 80% लोग फ्रेस जाते थे, 20% लोगनाईजेशन वाले घोटाले वाले जाते थे, तो जो फ्रेस है, ये इतना परष्टाचार कर रहा है, ये इतनी बिलकुल ही, सबकी आत्मा निचोड़ के खा जाना चाहते हैं, तो भी जनता को दिक्कत नहीं है, तो ये काम हम भी करेंगे, तो ये ही वाला लपड़ा ये लोग भी करना चाहते थे, तो यही एक कारड़ है कि जिस वज़ है, तो उप्चुनाओ में हम देखते हैं, अगर कोई आता है भईया, कोई हमारी बात उठाता है, कोई अगर दमदारी से हमारी बात उठाएगा, फैक्ट के साथ उठाएगा, आंकड़ों के साथ उठाएगा, अगर हमारा छेत्रिय विदायक अगर विदायक बनना चाहता ह तो वो सीधर मुख्य मंत्री से आख से आख मिलाकर बोलेगा कि 15,000 विकन्सी दोगे कि नहीं दोगे अगर नहीं देगा तो हमारे साथ धरने पर बैठेगा तो हम उसको बोट देंगे चाहे बाजपा को चाहे कांगरेश अरदेश जी चंते-चंते सभी योगां से आप क्या कह है संपूर क्रांती का संपूर क्रांती कैसे पुलिस भरती तक की बात नहीं है यह हर जगे कुछ न कुछ ऐसा चल रहा है जिससे हमारे अधिकारों का हनन हो रहा है अगर आप ग्राम पंचायत में रह रहे हो तो पंचायत का सेकेटरी भी जब चुला जाता है ना तो वो चुना जाता है। आंगलवाडी कारकर्ता की भी लिपती होती है ना आसा कारकर्ता की भी लिपती होती है ना उसके लिए भी जुगारे चलती है। चैन गलत तरीके से किया जा रहा होगा तो पूरे प्रदेश के लोग वहाँ पर खड़े हो जाएंगे और उस गलती को होने नहीं देंगे हम छाती पे चड़के प्रक्रियाओं को सही कराने की हिम्मत रखते हैं बस हम सभी को एक होने की जरूरत है साथी साथ सर उपचुनाओ कि लिए भी मैं थोड़ा अपना एक व्यक्तिगत पर पेच रखता हूं कि ये जो सरकार है हम लोगों को बहुत हनके में ले रही हैं अगर ये नॉटिफिकेशन नहीं निकालते हैं तो उपचुनाओं लड़ने वाले तो हैं नहीं इतना तो पैसा है नहीं हमारे पास नहीं नहीं इतने लोग हैं नहीं इससे सरकार को कोई फरक पड़ेगा सरकार समय ले लिए अजार दो अजार वोट लेके निकल लिए भरती नहीं दे रहे तो हम क्या है कि व्यक्तिगत तोर पे एक एक इनके जो केंडिडेट हैं उनका दुस्परचार करेंगे अगर ये तीन दिन कि आपके यहां भी केंडिडेट्स की कुछ बारी चीजे होती होगी और जनता को आप अच्छे से समझते होंगे कि क्या चीजे जनता के दिमाग पर लाइती हैं तो इनकी जड़ों को तोड़ने का हम लोग प्रयास करेंगे तो दर्शो को ये थे मारे साथ तपव भूमी को अगर माने नहीं मानी गई तो बरतमाल सरकार के जो कैंडिडेट होंगे उनकी जो कमिया होंगी उनको जंता के सामने लेकर के आएंगे साथी साथ कहा कि यह आंदोला रुकने वाला नहीं है आगे चलना है जब तक की कलेंडर फिक्स ना हो जाए हर साल भरतिया ना दी जाए रोजगार ना दिया जाए तब तक के लिए साथी साथ अफदेश्री हम आपका बहुत सहजाय से धन्वात करना चाहेंगे जो आप अपना कीमती समय निकाल करके सरल टॉप के स्टूडियो में तो दोस्तों मेरे साथ फिलाल इतना ही अगले वीडियो में आप से फिर होगी म तक्लीम मुझे दीजे इजासत नमस्कार